अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज है संडे, तो संडे को दिल कर रहा था कुछ स्पेशल करने को। पहले हम लोगों ने डिसाइड किया कि हम चले जाते हैं आज बाहर बाहर जाके कुछ घूम के आते हैं, कुछ खा के आते हैं। पर सडनली जब हम लोगों ने ब्रेकफास्ट किया तो मेरा दिल नहीं किया बाहर जाने को, because of Sunday ही एक दिन होता है जब हम लोग घर पे रहते हैं, मुझे छुट्टी होती है, मेरे हस्बैंड भी घर पे होते हैं। तो मैंने कहा चलो आज घर पे ही कुकिंग कर लेती हूँ, साथ में टाइम स्पेंड हो जाएगा, कुछ बातें कर लेंगे। तो बस जी आज मैंने घर पे ही कुकिंग की है फिर। अच्छा जी, आज मैं बना रही हूँ आलू गोश्त, तो मैंने कहा इसकी रेसिपी आपसे शेयर कर लेती हूँ। वन के जी मटन है, उसमें मैंने अदरक, लहसुन, प्याज, हरी मिर्चें और टमाटर सब कुछ काट के डाल दिया है। उसके साथ ही मैं इसके अंदर स्पाइसेस ऐड कर दूँगी। स्पाइसेस के अंदर मैंने एक चम्मच नमक, दो चम्मच सुरख मिर्च, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच सूखा धनिया और एक चम्मच ज़ीरा पाउडर डाला है। एक गिलास पानी डाल के अब इसको मैं चूल्हे पे रख दिया है। एक बॉयल आने के बाद मीडियम फ्लेम पे इसको पकाऊंगी। इसको मैंने सेवेंटी से एट्टी परसेंट कुक करना है। उसके बाद जो आलू डाल के इसको ट्वेंटी परसेंट कुक करूँगी। जी तो साथ ही मैंने बर्तन वॉश करना शुरू कर दिए थे। सालन ऊपर रख दिया था। मैंने कहा जब तक वो पकता है तब तक मैं बर्तन वॉश कर लेती हूँ। नाश्ते के बर्तन थे ए, तो मैंने कहा साथ साथ ही बर्तन धो लेती हूँ। अच्छा मुझे वो बहुत बुरा लगता है जो ढेरों बर्तन इकट्ठे हो के फिर वॉश करने हैं, वो नहीं मुझे अच्छा लगता। मैं सारा दिन में भी जब भी मेरी बारी होती है मैं थोड़े थोड़े से किचन में जाके ना बर्तन धोती रहती हूँ ताकि सिंक जो है ना वो बर्तनों से भरा हुआ ना हो। और वैसे भी जब आप एक चैनल चला रहे हो ये देखने में बड़ा ईजी है कि फटाफट कुकिंग हो गई है, सारा कुछ हो गया है, तो ऐसा नहीं होता है। बहुत पीछे के काम होते हैं, मतलब आपको साथ साथ सफाई करनी पड़ती है, साथ साथ बर्तन वॉश करने पड़ते हैं ताकि बहुत ज़्यादा जो मैस होता है ना वो ना पड़े। अच्छा जी, ये बिल्कुल ईजी नहीं है। तो अब जो पानी जो था वो ड्राई हो चुका था। अब इसके अंदर मैंने एक कप ऑयल डाला है। अब इसको मैं भून लूँगी। इसके साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूँगी एक चम्मच गरम मसाले का, ताकि ये अच्छे से ना भुनाई इसकी हो जाए और इसकी जो स्मेल है ना बिल्कुल ख़त्म हो जाए। जो मेरा गोश्त है ना ये 80 परसेंट कुक हो चुका था। अच्छा, मैंने दूसरी तरफ ना आलू बॉयल करने रख दिए हुए थे। मैं हमेशा आलू गोश्त इसी तरह पकाती हूँ, चाहे चिकन में पकाना हो चाहे मटन में पकाना हो। मैं आलूओं को काट के पानी डाल के सेपरेटली बॉयल करने के लिए रख देती हूँ। आलू जो है ना वो भी मैं एट्टी परसेंट पानी में कुक कर लेती हूँ, जो ट्वेंटी परसेंट है उसे फिर सालन में डाल के रख देती हूँ। अच्छा जी, दूसरी तरफ मैंने सालन को लो फ्लेम पे कुक करने के लिए रख दिया था ताकि आलूओं का और जो गोश्त का जायका है वो एक साथ हो जाए, तो उसको मैंने लो फ्लेम पे पकने के लिए रख दिया। दूसरी तरफ मैं बना रही हूँ पास्ता सवैयाँ।
जी तो पास्ता सवैयों को पहले मैं बॉयल करूँगी। उसी तरह जिस तरह हम मैकरोनी या स्पैगटी को बॉयल करते हैं because of ये पास्ता सवैयाँ भी उसी तरह थोड़ी सी मोटी होती हैं। तो इसे मैं नाइन्टी परसेंट पानी में कुक करूँगी, बाद में टेन परसेंट इसे जो है ना मैं दूध में पकाऊँगी because of ये जो दूध है ना सारा सक कर लेती हैं और फिर बहुत ड्राई हो जाती हैं। तो वो बॉयल हो रही थी सवैयाँ और साथ मैंने आलमंड जो थे वो भी गए हुए थे, उसको मैं पील ऑफ कर रही थी कि ये वो मैंने इसके अंदर डालने थे और कुछ नहीं मैं डालूँगी, जस्ट मैंने आलमंड यूज़ किए हैं। बाकी के अगर आपने मेवे जात इसमें डालने हैं तो वो आपकी चॉइस है, आप डाल सकते हैं। अच्छा, यहाँ सवैयाँ जो थी वो कुक हो चुकी थी, तो अब मैंने ना दूध बॉयल करने के लिए रख दिया है। यहाँ मैं दूध को एक बॉयल आने के बाद 15 से 20 मिनट लो फ्लेम पे पकाऊंगी ताकि दूध का जायका जो है ना वो बहुत अच्छा सा निकल आए और एक अच्छा सा कलर बन जाए। अच्छा, ये दूध जो है ना फुल फैट है, इसके अंदर मैंने पानी नहीं डाला हुआ। इसके बाद जी अब मैंने इसके अंदर डाल दी हैं सवैयाँ। साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूँगी हाफ़ कप शुगर। शुगर आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से भी डाल सकते हैं। मैंने नॉर्मल शुगर रखी है, ना बहुत तेज़ है ना बहुत आ, कम है जी। तो चीनी डालने के बाद इसको मैं लो फ्लेम पे ना कोई पंद्रह से बीस मिनट पकाने के लिए रख दूँगी कि ये दूध में अच्छी तरह पक जाए और थोड़ा सा दूध भी जो ड्राई हो जाए, थिक सा हो जाए। इसके बाद इसके अंदर मैंने डाल दिए हैं बादाम और इसको दो से तीन मिनट पकाने के बाद इसका चूल्हा मैंने कर दिया है बंद।
Mama?
जी तो ऑलमोस्ट मेरी कुकिंग डन हो चुकी है, बस मेरे चावल रह गए हैं बनने वाले, तो वो मैं बना रही हूँ। सिंपल सा मटर पुलाव था, तो मैंने कहा इसकी रेसिपी आप लोगों से क्या शेयर करूँ, यकीनन सबको आती होगी। तो बाकी का सारा मेन्यू अब मैं लगा के आपको दिखाती हूँ कि किस तरह का बना है। और आपने आज मेरी वीडियो को लाइक्स और कमेंट्स ज़रूर करने हैं। जी। जी तो यहाँ चावल भी मेरे डन है, अब इसको मैंने लगा दिया है दम पे।
ये तो आया यहाँ ना अपना बैग असेंबल कर रही है। कल आयत की ना न्यू क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, मंडे को आयत फोर्थ class में हो गई है। तो Ayat, are you happy now?
Yes, I am so happy. Tomorrow is my first day in my uh, fourth class. I am so so happy.
चावलों को दम पे लगाने के बाद मैं कमरे में आ गई थी, तो आयत की ये थोड़ी सी कन्वर्सेशन जो मेरे साथ हुई है वो मैंने आपके साथ शेयर की है। आयत माशाल्लाह फोर्थ class में हो गई है। आ, अब सुबह से उसने न्यू क्लासेस है उनकी, तो उसने सुबह से स्कूल जाना है। उसका बैग मैंने सेट करवा दिया है, यूनिफॉर्म भी प्रेस करके रख दिया है। और यहाँ जी मेरा पूरा मेन्यू आज का कंप्लीट है और यहाँ मैंने सारा कुछ रख दिया। अच्छा, बहुत ज़्यादा डेकोरेशन जो है वो मैं नहीं करती, सिंपली सी मैं रख के चीज़ें आपको दिखा देती हूँ। फिर भी आप लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और इसके अलावा जो कमेंट्स भी करते हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जो मेरी वीडियो को फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें। आपकी मोटिवेशन से मेरी हिम्मत बढ़ती है। मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हाफिज़।